नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है मनीश भारती और आप देखने संस्कृति यूटूब चैनल दोस्तों देश की सुरक्षा और रक्षा के लिए जितने भी जरूरी कदम हो उठाए जाने चाहिए और भारत सरकार निरंतर ऐसा कर भी रही है आज इस टॉपिक पर हम बात कर रहे ह हैं वह है प्रोजेक्ट जोरावर क्या है प्रोजेक्ट जोरावर इससे जुरे हुए तमाम पहलों को हम समझेंगे यह कैसे देश की सुरक्षा को और मजबूत करेगा कैसे भारती शैना का मनोवल बढ़ाएगा और किस तरह से हम पाकिस्तान या चीन के जो जबावी कारवा उसके खिलाब हम कर पाएंगे इन सब चीजों को हम देखेंगे देखिए प्रोजेक्ट चुरावर है क्या अगर आप इस फोटोग्राप को देख रहे हैं तो दरसल आप समझ रहेंगे कि एक टैंक की बात की जा रही है हम एक टैंक बनाना चाहा रहे हैं और टैंक जो है उस हमारा युद्ध हो चीन के साथ दुर्गम पहारी छेत्रों में तो वहां हम उसे एर लिफ्ट करके भी ले जा सके असानी से इन सब चीजों को ले करके बात चल रही है और उसे ही अब फाइनली रच्छा मंत्राले ने सुखरत कर दिया है उस पर काम चल रहा है मज़े की बा फोटो टाइप है इस टैंक का ऐसा ही कुछ प्रजेक्ट जो राबर होगा इसको आप ध्यान से देख लीजिए फोटोग्राप को यह जो राबर नाम का एक सौदेशी रूप से डिजाइन और विक्सित लाइट टैंक है इस बात को ध्यान देखिए सौदेशी रूप से तो पहले कहा जो वजण में कम होगा इसका जो वजबं एक इस टेंडर रखा गया है वह 25 टन के आसपास रखा गया है मतलब इसमें 10 परसेंट का मार्जिन हो सकता है थोरा आगे पीछे उसकता है ऐसा माना गया है लेकिन बहुत नहीं ऐसा नहीं कि 25 के अलाबा यह 32 टन का हो जा यह 35 टन का हो जा ऐसा नहीं यह फिर ऐसा नहीं कि 25 टन है तो यह और कम हो जाए 17 टन पर बन जाएसा नहीं दो-चार टन आगे पीशे चलेगा 10% का मार्जिन है इसका उद्देश उभरते खत्रों और आधुनिक युद्ध चिनोतियों से निपटने के लिए भारतिय सेना को ब बहुत अच्छा रिस्ता नहीं रहा इसका मतलब एक है पाकिस्तान की बात कर रहा हूं दूसे तरफ चीन की बात कर रहा हूं तो उस इस्थिति में और युद्ध की सहली आजकर काफी आधुनिक होते जा रही है तो जब आप आधुनिक दौर में हैं तो आपके पास वैसे भी होने चाहिए जिसमें आधुन एक टखनीक से लिइस हो तो जो एज जो यह टो एक टेंक ही व daw में कम है यह इसे एयरलिट तो कर ही सकते है साथ ही इसमें आधुनिक टखनीक भी होगा कर लेंगी है अब सबसे कस्मिर के जो राजा हुआ करते थे गुलाव सिघोंके साथ यह काम कर चुके हैं और इनके बारे में कहा जाता है ये काफी प्रतापी थे वीर योद्धा एन्हें माना जाता योद्धा 19 77 में चीनी सेना तक को इन्होंने हराया था इसके अलावा जो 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 यह तिबत पर इन्हों ने विजय पराप्त किया था यह काफी जो है अपने युद्ध कौशल के लिए जाने जाते थे विख्यात थे इसी वज़ाद से इनके ही नाम पर इस प्रोजेक्ट का नाम जो रखती है और हो गया प्रॉजक्ट जो रावर अब समझते हैं कि आखिर इस टैंक की ज़रूरत क्यूं पर गई ऐसा नहीं कि हमारे पास टैंक है नहीं हमारे पास और लेडी जो है टी 70 है हमारे पास अरजुन जो हमारा 100 देशी टैंक है वह भी हमारे पास फिर भी हमें प्रोजेक्ट जुराबर लाने की जरूरत क्यों पर गई देखिए 2020 का साल यह दिया आपको याद हो और आप जहन में 5010 में हो यहाँ देखिए के पास यहाँ जो है इधर भारत का हिस्सा इधर चीन का हिस्सा तो यहीं पर एक जहीं है जो यहाँ पर बहती है भा पर छीन के सेनिकों के साथ भारत के सिघ्तर में और अपने टैंक है नहीं कि हमारे पास जो टैंक है वह thế नहीं हुप हमारे पास उटॉबंचा और पहुंचा ही नहीं पाते हैं तो फिर इस इस्थिती सुपगर वाँ में हम चीन रहता है इजए सुपगर में करना परएगा ऑधोनिक उससे उसका वजन तो नहीं से अब काम कर रहे हैं पुरवी लद्दा यहां इसका जरुरत परेगा कई सारे दर्रह जहां से गुजरना पड़ेगा भार में कम होगा छोटा होगा तभी तो कर पाएंगे जैसे कि टी 72 जैसे भारे टेंक जो है यह इसका हमको नहीं कर पाते हैं वहां तक पहुंच ही नहीं पाते हैं जैसे कि रूस का हमारे पास है इस से हलका है इसका वजन 40 टन के आसपास होता है और स्वादेसी अरजुन होता है एक सट टन का यह एक टैंक होता है तो इसका एयर लिफ्ट कराना लगभण नामुम्प्किन है आप सोचते होंगे कि इसका इसका हम काम लेते हैं रेगिस्तान वाले तो जो पाकिस्तान का बॉर्डर से परता है राजस्थान वाला वहां पर यह तैनात रहता है तो इसलिए इसका वजन भी उसी तरह से रखा जाता है लेकिन अब इतने वजन वाले टैंक हमें मतब चाहिए तो लेकिन जब हम उपरी पहारी हिस्सों में लड़ने जाएंगे थोरा सा उसे भी जेल ले क्योंकि यहां जील के आसपास इसी स्थिती बन रही है तो यह जो टैंक हम बना रहे हैं प्रजक्ट जो रावर इसमें हम यह भी फीचर्स डाल रहे हैं यदि पानी वाला हिस्सा आएगा तो वह उसका इंजन वहां भी काम कर जाएगा जहें जाए जा रहा है आप इसको समझ लेजिए ऐसा नहीं है कि यह मतलब कहीं से बाहर से आफर नहीं आया था जैसा कि आपको मैंने बताया कि यहां पर भी रूस ने हमें यह आपकी मदद कर देते हैं यहां पर एक बात भारत सरकार पहले कदम उठाई भी थी लेकिन जब युक्रेन रशिया का युद्द दर रूश फश गया तो भारत सरकार ने सोचा कि क्यों ना हम खुद ही अपने बलबूते पर आत निर्भर होते हैं और यह काम करते हैं बार में आप देखेंगे तो कहीं ने कहीं भारत सरकार रूस के इस ओफर को दरकिनार कर रही है और फिर प्रधान का काम हो रहा है आगे चलके जल्दी फिर हो जाएगा इन टैंकों में भारी टैंकों के समान मारक शम्ता होगी अब यहां इस ताइमें समझ लीजिए कि कहीं आपके मैं ऐसा तो नहीं आ रहा होगा कि जो टी सेवेंटी टू है या टी 90 है या अर्जुन जो टैंक है अब यह भारी भरकम टैंक हैं तो मारक शम्ता भी इनकी जैदा होगी यही एक खासियत है कि प्रजेक्ट जो आबर होगा तो हलका होगा 25 टन के असपास ही लेकिन मारक शम्ता के साथ कोई कंपरमाईज नहीं किया जाएगा इसमें इसकी मारक शम्ता बहुत अच्छा होगी दूसरा जो है आर्टिफीसिल इंटेलिजेंस पर यह काम करेगा और साथ ही इसमें ड्रोन भी लगा होगा मैं आपको दिल्चस बात बताओं कि मालेजी यह पहारी हिस्सा है ठीक है अब यहां पर चीन की सेना है और यहां पर भारत का यह टैंक है ठीक है भारत का टैंक है तो यहां हमें पास डौन लगा रहेगा तभी तो हम यह जान पाएंगे यहां पर यहां से देख लेंगे कि चीन की सेना यहां पर क्या गतिविधि कर रही है ठीक है तो इस टैंक में हम दिल्चस्प यह बात है अपने हलके वजन के कारण यह टैंक उचे पहारों से दर्रों तक आसान वार यहां से अलग अलग जगों पर हम इसे रख सके तो हाई लिए बहु है के उंचन को तैयर किया जाएगा दूइप के जो छेत्रे हैं वहाँ पे और सिमान्त इलाका जो है जो हमारी बॉंडरी साजा करते हैं दूसरे देशों के शार उसके लिए भी से तयार किया जा रहा है तो आने वाले समय में यह उमीद है कि भारत के पास प्रोजेक्ट जोरावर नाम से टाइट टैंक जोरावर करता है